बेटा इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे example नंबर 3 एक्सरसाइज 8.1। ये जो मैंने यहाँ पर सब कुछ लिखा है स्टेटमेंट में गिवन है। एंगल सी राइट एंगल है, एंगल बी एक्यूट एंगल है, थीटा, BC 21 given है, AB 29 given है। ये फाइंड वैल्यू करनी है। ये हमारा फिगर है, ये हाइपोटेनियस है, ये बेस है, ये परपेंडिकुलर है। और ये हमें पीछे की वीडियो में मैंने आपको सभी फार्मूले डिस्कस किए हैं। ये वो चीजें मैंने सवाल के साथ आपको बेटा इसलिए लिख दिए ताकि आपको साथ के साथ समझ में आ जाए, सवाल को समझने में दिक्कत ना हो। तो बेटा इसमें क्या है देखिए ध्यान से, इसमें हमारे को हाइपोटेनियस गिवन है, हमारे को बेस गिवन है, तो इसका मतलब हमने क्या निकालना है, परपेंडिकुलर। और बेटा परपेंडिकुलर का ये हमारा फार्मूला है, ये हमारे पास परपेंडिकुलर निकालने का फार्मूला है। तो यूजिंग परपेंडिकुलर निकालने के लिए पाइथागोरस का यूज करेंगे। Using Pythagoras in right triangle BCA। तो मैंने क्या बताया आपको कि हमने ये चेक करना है, इसमें क्या निकालना है, हाइपोटेनियस निकालना है, बेस निकालना है, परपेंडिकुलर निकालना है। तो इसमें हमने देखा ये परपेंडिकुलर हमने निकालना है, ये हाइपोटेनियस और ये बेस गिवन है, तो ये हमारा परपेंडिकुलर निकालने का फार्मूला है। तो क्या होगा देखिए, हाइपोटेनियस का स्क्वायर माइनस बेस का square, AC is equal to, AC हमारा परपेंडिकुलर है, AC is equal to hypotenuse हमारा 29 है, 29 का स्क्वायर माइनस बेस हमारा 21 है, 21 का square. AC is equal to ये हो गया बेटा हमारे पास 841 और ये हो गया हमारे पास 441। 29 का स्क्वायर होता है, 29 का स्क्वायर होता है हमारे पास 841 और 21 का। तो AC is equal to ये हमारे पास आ गया 400, AC is equal to 20, ये AC की वैल्यू आ गई हमारे पास, ये 20 AC आ गया 20, ये सॉल्व हो गया हमारे पास। इसका हमने सॉल्यूशन कर दिया हमने, ये हमारे पास सॉल्व करके हमने ये निकाल दिया 20। तो इसके पाइथागोरस का यूज करो। अब हमारे पास इस राइट एंगल ट्रायंगल में तीनों साइड आएगी। देखो बेटा आप कंफ्यूज मत होना कि जब रेशियो होती है तब तो हम यहाँ के लेट करते हैं, 3/4 होता, 15/8 होता, 7/8 होता, तो मैं यहाँ के लेट करता साथ में वेरिएबल। अब हमारे पास ऐसा नहीं है, हमारे पास सीधी लाइन सेगमेंट की मेजरमेंट दे रखी है, तो हमें वेरिएबल लेट करने की जरूरत नहीं है, सीधा यूज करके पाइथागोरस का यूज करके ये मैंने फार्मूले लिखे हैं। इसमें मतलब इसकी भी जरूरत नहीं है क्योंकि इसमें डायरेक्ट दिया हुआ है कि BC और AB given है। तो ये तो जब हमारी रेशियो दे रखी हो ना तब बेटा हमें फाइंड आउट करना है, तब इसका ध्यान रखना है। तो हमने यहाँ पर AC find out कर लिया, हमारे पास तीनों साइड हो गई। तो हमारे अब हमने क्या करना है बेटा, अब हमने निकालना है कोस थीटा की वैल्यू, कोस थीटा की वैल्यू। अब इसकी जरूरत पड़ेगी, अब हमें इसकी जरूरत पड़ेगी। थीटा हमारा एक्यूट एंगल है, ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है, ये हाइपोटेनियस है, और कोस होता है, ये देखिए कोस क्या है, ये cos base upon hypotenuse, base upon hypotenuse 21 upon 20, नहीं sorry base upon hypotenuse 21 upon 29, ये बेस है, ये हमारा हाइपोटेनियस है, तो 21 अपॉन 29, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो कहलाते ही है तो इसलिए इसको रेशियो में लिखेंगे। और हमारे पास साइन थीटा क्या निकलेगा, देखिए आप साइन थीटा, साइन थीटा क्या होता है बेटा, perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse. अब ये परपेंडिकुलर है, ये हाइपोटेनियस है, तो ये हो गया हमारा 20 अपॉन 29। अब हमें इनकी वैल्यू निकालनी है, हमें तो हमने कोस थीटा साइन थीटा की वैल्यू फाइंड आउट कर ली, लेकिन हमें चाहिए क्या स्टेटमेंट में, cos square theta plus sine square theta. अब देखिए यहां से इधर देखिए, अब इधर देखिए cos square theta plus sine square theta, यहां पर वैल्यू रखूंगा मैं, कोस की वैल्यू है 21 अपॉन 29 का स्क्वायर प्लस साइन थीटा की वैल्यू हमारे पास 20 अपॉन 29 का स्क्वायर। बच्चों 21 का स्क्वायर 441 अपॉन 29 का स्क्वायर 841 प्लस इसका 400 अपॉन 841, एलसीएम लेंगे हम, 841 एलसीएम आ गया, ये हो गया 441 प्लस 400। तो बेटा ये सोल्व करके आ गया 841 अपॉन 841, ये कट गया, क्या आ गया 1। तो हमारे पास क्या वैल्यू आ गई, cos square theta plus sine square theta is equal to 1 आ गया। तो हमारे पास लास्ट में, हमारे पास बच्चों लास्ट में ये वैल्यू आई cos square theta plus sine square theta is equal to 1। ये हमारी एक आइडेंटिटी भी है, ये तो यहाँ पर हो गया। अब हमने क्या करना है, इसी प्रकार cos square theta minus sine square theta. अब आपको जरूरत ही नहीं है करने, कोस स्क्वायर थीटा की वैल्यू ये हम यहीं से देख लो, आप यहीं से देखो आप, ये देखिए आप कोस स्क्वायर थीटा की ये वैल्यू 441 अपॉन, यहां से देखिए आप कोस स्क्वायर थीटा की वैल्यू 21 अपॉन 29 का स्क्वायर है, तो ये वैल्यू मैं सीधा यहां लिख दूंगा 841 माइनस, और साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू ये 400 अपॉन 841। ये देखो मैंने वैल्यू निकाल रखी है 400 400 अपॉन 841। तो हमारे पास एलसीएम वही आ गया 841, 441 माइनस 400। तो ये क्या आ गया हमारे पास बेटा, ये इसको सब्ट्रैक्ट कर दो 41 अपॉन 841, ये इसकी वैल्यू। तो cos square theta plus sin square theta की वैल्यू 1 आई, cos square theta minus sin square theta की वैल्यू क्या आई, 41 अपॉन 841। तो बेटा ये सम था, थर्ड example था, आपने इसको ध्यान से चेक करिए।